नमस्ते दोस्तों, Arunita Fan चैनल में अरुणिता के फैंस का बहुत बहुत स्वागत है। आपने Arunita और Pawandeep का सोशल मीडिया स्टेटस पहले ही देख लिया है, जहां वे कहते हैं कि वे Atlantic City Show के लिए वे फ्लाइट में हैं।
नमस्ते, मैं हूं Pawandeep राजन और हम लोग वापस आ रहे हैं यूएस और ट्वेल्थ को आप सभी लोगों से मुलाकात होगी Atlantic City में और अभी जस्ट बोर्डिंग हो गई है।
नमस्ते, मैं Arunita Kanjilal. ट्वेल्थ नवंबर को हम सब मिलेंगे वहाँ पे और बहुत ज़्यादा अच्छे से हम सब लोग कोशिश करेंगे
Atlantic City में ट्वेल्थ नवंबर। Thank you.
ये उतना आसान नहीं है जितना लगता है। ये एक लंबी और कठिन यात्रा है। Rajasthan में शो खत्म करने के बाद वह अमेरिका लौटेंगे और बिना रेस्ट किए लगातार दो शो करेंगे। मैं कैलकुलेशन करता हूं कि ये कितना कठिन है। कल शुक्रवार को Rajasthan में अपना शो समाप्त किया था और दिल्ली के लिए सड़क मार्ग से पाँच या छह घंटे ड्राइव करके विमान में सवार हुए थे। लेट से Rajasthan से रात टेन बजे अपनी यात्रा शुरू की और रात थ्री बजे दिल्ली इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुंचे। वीडियो क्लिप में हमने उन्हें कतर एयरवेज के अंदर से बात करते देखा, यानी वे कतर के विमान से अमेरिका पहुंचेंगे। दिल्ली से सुबह 4:22 बजे फ्लाइट है और वे सुबह 6:15 बजे दोहा पहुंचेगी। अगर आप वहां से सुबह आठ बजे चौबीस मिनट की फ्लाइट पकड़ते हैं तो ये दोपहर करीब तीन बजे न्यूयॉर्क पहुंच जाएगी। अगर वे इमिग्रेशन और बैगेज चेक से चार या पाँच बजे निकल पाते हैं तो वहां से Atlantic City पहुंचने में उन्हें ढाई घंटा और लगेगा, यानी वे आठ बजे तक कार्यक्रम स्थल पर पहुंच जाएंगे। कब ड्रेस पहनना है और कब मेकअप करना है, समय ही नहीं है। इतनी लंबी यात्रा के बाद आराम करने या स्नान करने या फ्रेश होने का समय नहीं है। और Atlantic City Show आठ बजे से शुरू होकर करीब बारह बजे खत्म होगा। शो के बाद उन्हें मिलना जुलना होता है, तो ये माना जा सकता है कि ये लगभग रात दो बजे खत्म होगा। नेक्स्ट शो वहां से लगभग सात घंटे की ड्राइव है। New Jersey में शायद चार घंटे के आराम के बाद वे सभी रविवार की सुबह Lynn, Massachusetts next show के लिए रवाना होंगे। एक और वीडियो के साथ जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा और अरुणिता को अपना प्यार और सपोर्ट यूं ही देते रहिएगा।